Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में पानीपत पानीपत के प्रथम युद्ध के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा कल हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें पानीपत के तीनों युद्धों के बारे में आप लोगों को बताया था, ठीक है। तो पानीपत के तीनों युद्धों के बारे में जानकारी प्राप्त आप लोगों को करनी है तो आप पहले वाले वीडियो को देखना, आपको संक्षिप्त रूप से डिटेल मिलेगी। और अब हम आने वाले वीडियोस में मतलब पानीपत के जो तीन युद्ध हुए थे उन तीनों के बारे में विस्तृत तौर से आपको बताएंगे। और ये चैप्टर एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, अतः वीडियो को थोड़ा ध्यान से दे, ध्यान देकर देखें। तो चलिए पढ़ते हैं पानीपत का प्रथम युद्ध। तो देखो, मैं आपको पहले बता देती हूँ कि भाई जो पानीपत का पानीपत नामक स्थल है ये कहाँ पर है। यह है हरियाणा के पानीपत जिले में स्थित है। और यहाँ पर इतिहास के तीन फेमस युद्ध हुए हैं। कौन कौन से? पानीपत का प्रथम युद्ध जो आपका 1526 में हुआ, फिर द्वितीय युद्ध 1556 में और तृतीय युद्ध हुआ था आपका 1761 में, ठीक है। और जो ये मतलब पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था इसके बारे में हम इस वीडियो में आपको पढ़ाएंगे। तो देखिएगा, पानीपत का जो प्रथम युद्ध है यह है 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को लड़ा गया था। और ये किस किस के बीच में हुआ था? इब्राहीम लोदी और बाबर के बीच में। और इस युद्ध का परिणाम यही हुआ था कि जो इब्राहिम लोदी है इसकी हार हो जाती है, तो लोदी वंश का अंत हो जाता है और मुगल वंश का की स्थापना होती है। तो ये तो देखो आप सबको पता ही है कि भाई जब जब भी कोई भी जब भी कोई युद्ध हुआ है तो क्या है कि जो पहले वाला सिस्टम है वह बदल जाता है और जो जिस भी शासक की विजय होती है उसके अकॉर्डिंग नया शासन स्टार्ट हो जाता है, नया वंश स्थापित होता है और उसके अकॉर्डिंग सब कुछ चेंज हो जाता है, ठीक है। तो देखिएगा पानीपत का प्रथम युद्ध। तो देखिएगा पानीपत का प्रथम युद्ध ये कब हुआ? 21 अप्रैल 1526 को, ठीक है। पानीपत का पहला युद्ध उत्तरी भारत में लड़ा गया था और यह युद्ध पानीपत नामक एक छोटे से गांव के निकट लड़ा गया था जो वर्तमान भारतीय राज्य हरियाणा में स्थित है, ठीक है। तो कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं पानीपत कहाँ स्थित है, पानीपत का पहला युद्ध कब लड़ा गया, ठीक है। और जो पानीपत का प्रथम युद्ध है इसने मुगल साम्राज्य की नींव रखी, ठीक है। तो ऐसे भी पूछ सकते हैं कि भाई मुगल साम्राज्य है इसका संस्थापक कौन था? बाबर था। बाबर के बारे में भी हम आपको अलग से वीडियो बताएंगे। और जो पानीपत का प्रथम युद्ध है यह है उन लड़ाई, उन पहली लड़ाइयों में से एक है जिसमें बारूद और मैदानी तोपखाने को लड़ाई में शामिल किया गया था। तो इससे पहले जो भी युद्ध हुए हैं भारत में वो क्या है कि सारे तीर, भाले, तलवार वगैरह इनसे लड़े गए हैं। और पानीपत का प्रथम युद्ध ऐसा है जिसमें ये जो आपका बाबर है इसने तोपखाने का यूज किया था, बारूद का यूज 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 किया था, जिसके कारण वह है इब्राहिम लोदी की जो आ, मतलब एक लाख से भी ज़्यादा की जो सेना थी उसको हरा दिया था, ठीक है। और यह युद्ध काबुल के तैमूरी शासक जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर की सेना और दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी के बीच लड़ा गया था, ठीक है। तो मतलब जो बाबर है इसका पूरा नाम भी कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं, तो बाबर का पूरा नाम है जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबुर, बाबर, ठीक है। भारत में यह पहला युद्ध था जिसमें तोपों का इस्तेमाल हुआ, ठीक है। इस युद्ध में बाबर ने तुलुगमा पद्धति का प्रयोग किया, ठीक है। तो जो तुलुगमा युद्ध पद्धति है वह है भारत में कौन लेके आया था? बाबर। और जिस युद्ध पद्धति के कारण बाबर युद्ध में जीता भी था। बाबर के द्वारा इस युद्ध में उस्मानी विधि यानी कि तोप सजाने की विधि का भी प्रयोग किया गया, ये इसने तुर्कों से सीखी थी। तो उस्मानी जो विधि है इसका प्रयोग भी बाबर ने किया और उस्मानी जो विधि है लड़ने की यह है बाबर ने तुर्कों से सीखी थी। इस युद्ध में बाबर की विजय के बाद बाबर को कलंदर की उपाधि दी गई, ठीक है। तो मतलब कलंदर की उपाधि किसे दी गई? बाबर को। और कौन से युद्ध में जीतने पे? यह आपका पानीपत का प्रथम युद्ध है जिसमें बाबर जीता और इसने कलंदर की उपाधि धारण की थी, ठीक है। अब देखिएगा पानीपत के प्रथम युद्ध के कारण क्या-क्या थे। तो देखिएगा समरकंद को विजय करने में असफल रहना। तो जो बाबर है वह क्या है कि समरकंद को विजय करना चाहता था लेकिन नहीं कर पाया। फिर आती है आपकी बाबर की महत्वाकांक्षा, भारत की राजनीतिक अवस्था, आक्रमण करने के लिए निमंत्रण मिलना किसको? बाबर को। भारत की धन दौलत, इब्राहिम लोदी का बदनाम होना, बाबर को भारत पर आक्रमण करने की प्रेरणा देना। तो ये तो थे मेन पॉइंट। चलिए इनको मैं आपको समझाती हूँ। तो समरकंद को विजय करने में बाबर का असफल रहना। तो जब देखिएगा जब बाबर है वह ये आपका विदेशी था और जब बाबर इस निष्कर्ष पर पहुंच गया कि उसके लिए मध्य एशिया में सफल होना और समरकंद पर फिर से अधिकार करना असंभव है, तो उसने अपना ध्यान भारत की ओर दिया, ठीक है।
और इसीलिए उसकी दिल्ली के सुल्तान से टकरा, जो टक्कर हुई, और टक्कर दिल्ली का सुल्तान कौन था? इब्राहिम लोदी, ठीक है। तो जब बाबर समरकंद को विजय करने में असफल रहता है तो वह भारत की ओर ध्यान देता है। अब आती है अगली आपकी, अगला कारण है बाबर की महत्वाकांक्षा। तो बाबर एक पराक्रमी और महत्वाकांक्षी शासक था और ये एक विशाल साम्राज्य स्थापित करना चाहता था। भारत को जीतकर अपनी महत्वाकांक्षाओं की पूर्ति करना चाहता था। जब मध्य एशिया में साम्राज्य विस्तार के उसके जो प्रयत्न थे वो विफल हो गए तो उसने भारत पर आक्रमण करने का निश्चय किया, ठीक है। अगला पॉइंट आता है आपका भारत की राजनीतिक अवस्था। तो उस टाइम पे भारत की जो राजनीतिक अवस्था है वह कैसी थी? तो भारत की जो राजनीतिक अवस्था है इसने भी क्या बाबर को भारत पर आक्रमण करने का जो है लोभ दिया। उस समय भारत की जो राजनीतिक दशा वह बहुत ही शोचनीय थी। देशों में राजनीतिक एकता का अभाव था और हमारा जो देश है वह अनेक छोटे छोटे राज्यों में विभक्त था तथा ये राज्य सदैव आपस में लड़ते रहते थे। यदि यहाँ कोई एक शक्तिशाली तथा संगठित राज्य होता तो बाबर दिल्ली पर आक्रमण करने से पहले अच्छी प्रकार सोचकर ही भारत आता, ठीक है। अब अगला पॉइंट आता है आपका आक्रमण करने के लिए निमंत्रण मिलना। तो जो बाबर है इसको दिल्ली के मतलब जो बाबर है इसको दिल्ली के सल्तनत पर आक्रमण करने के लिए जैसे कि दौलत खां था, आलम खां था, राणा सांगा था, ये ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने निमंत्रण भे, निमंत्रण भेजे थे बाबर को। और इस निमंत्रण को पा, पाकर बाबर को भारत और विशेषकर दिल्ली पर आक्रमण करने का उत्साह भी हुआ, ठीक है। अब देखिए अगला पॉइंट आता है भारत की धन दौलत। तो बाबर ने भारत की अपार धन संपत्ति के बारे में तो बहुत कुछ सुन ही रखा था, इसलिए ये देश उसके लिए विशेष आकर्षण का केंद्र बन गया और उसे अपने सैनिकों तथा अनुयायियों को धन से प्रसन्न करना भी था और वह धन उसे दिल्ली राज्य से ही प्राप्त हो सकता था, ठीक है। इसलिए उसने क्या किया, भारत पर आक्रमण किया। इब्राहिम लोदी का बदनाम होना। तो दिल्ली का सुल्तान जो इब्राहिम लोदी है वह बहुत ही अत्याचारी था और इस कारण उसकी प्रजा और उसके जो संबंधित उससे जो संबंधी थे वो उससे बहुत नाराज थे और वह उन लोगों में बहुत ही बदनाम हो चुका था और बाबर को इस बात का पूरा पता था और ऐसी अवस्था में बाबर जैसा महत्वाकांक्षी व्यक्ति इसका लाभ उठाए बिना नहीं रह सकता था, ठीक है। फिर अगला पॉइंट आता है बाबर को भारत पर आक्रमण करने की प्रेरणा देना। तो कोई एक वृद्ध महिला थी, उससे भारत पर तैमूर के आक्रमण की कहानी सुनी बाबर ने और उसको प्रेरणा मिली कि उसे भी अपने पूर्वजों की भांति भारत पर विजय प्राप्त करनी चाहिए। और इसके अलावा उसके एक अन्य सरदार ने भी उसे भारत पर आक्रमण करने के लिए प्रोत्साहित किया था। तो ये सब कारण ऐसे थे जिनके कारण बाबर है उसने भारत पर आक्रमण किया और पानीपत का प्रथम युद्ध उसने किया था, ठीक है।
अब देखिएगा युद्ध की घटनाएँ। तो इब्राहिम लोदी मतलब इब्राहिम लोदी और जो बाबर है इसके मध्य जो पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था, इसमें क्या-क्या घटनाएँ घटी उसके बारे में देखिएगा। इब्राहिम लोदी जो कि हाथियों के साथ युद्ध विजय करने आया था और उन्हीं हाथियों ने भयंकर नुकसान पहुंचाया उसको। क्यों? क्योंकि हाथी तोपों से उठने वाली धमाकों की आवाज के आदि नहीं थे। इस कारण जब बाबर के तोपों के धमाकों के साथ आग बरसानी शुरू की, ठीक है, तो लोदी की सेना में भगदड़ मच गई। हाथी डरकर अपनी ही सेना को कुचलते हुए उल्टी दिशा में भागने लगे। इससे पहले कि लोदी संभल पाता, बाबर की सेनाओं ने तीर और वार करना आरंभ कर दिया। ठीक है, इस प्रकार हर तरफ से वार की पीड़ा झेल रही लोदी की सेना के हौसले पस्त हो गए। सैनिक डरकर मैदान छोड़कर भागने लगे। अंत में जब भगदड़ थोड़ी हल्की हुई तो इब्राहिम लोदी को मरा हुआ पाया गया। लोदी की मौत की खबर फैलते ही बाबर की जीत का डंका बजा तथा लोदी की सेना ने हथियार डाल दिए। क्षेत्र के जो हिंदू राजा राजपूत थे वो भी इस युद्ध में तटस्थ रहे थे, अर्थात वो भी बाबर की तरफ से ही मतलब उसके ही पक्ष में थे और लोदी की तरफ से वो भी नहीं लड़े। लेकिन ग्वालियर के कुछ तोमर राजपूत इब्राहिम लोदी की ओर से लड़े थे। ठीक है, इसका एक अन्य नाम उच्चतर युद्ध कौशल था। मतलब जो आपका बाबर का जो युद्ध नीति थी बाबर की, उसे अपन उच्चतर युद्ध कौशल भी कह सकते हैं। यह अब तक के युद्धों में पहला ऐसा युद्ध था जिसमें इसका प्रयोग किया गया, अर्थात तोपखाने का प्रयोग किया गया था। और पानीपत के इस युद्ध में इब्राहिम लोदी युद्ध भूमि में ही मारा जाता है और इस तरह बाबर की विजय होती है। बाबर ने काबुल की जनता को चांदी के सिक्के दिए। ठीक है, तो देखिएगा भारत को विजय करने का दृढ़ निश्चय करके बाबर है, यह है 1526 ईस्वी को काबुल से चलता है और पंजाब में दौलत खां लोदी ने कोई चालीस हजार सैनिकों के साथ उसका विरोध किया, लेकिन वह पराजित हुआ और उसे बंदी बना लिया गया। इस प्रकार बाबर का लाहौर पर अधिकार हो गया। वहां कुछ समय विश्राम करने और अपनी सेना को एक बार फिर से सुव्यवस्थित करने के बाद बाबर ने दिल्ली की ओर प्रस्थान किया। बाबर के पास उस समय कोई मतलब बारह हजार सैनिक और बहुत सी तोपें थी। ठीक है, अब देखिएगा जब इब्राहिम लोदी को इसका समाचार मिला तो वह मतलब एक लाख सैनिकों, हाथियों और अनेक हथियारों आदि को लेकर अपने साथ लेकर बाबर से लड़ने के लिए आगे बढ़ा। दोनों सेनाएँ पानीपत के ऐतिहासिक मैदान में एक दूसरे के आमने सामने डट जाती हैं, लेकिन आठ दिन तक किसी ने भी एक दूसरे पर आक्रमण नहीं किया। और लास्ट में क्या होता है कि 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को दोनों सेना एक दूसरे से भिड़ गई। बाबर ने जो एक अनुभवी और कुशल सेनापति भी था, अपनी सेना को पहले से ही बड़े सुव्यवस्थित ढंग से खड़ा कर रखा था। उसने अपनी सेना के मध्यम भाग के आगे 700 छकड़े खड़े कर दिए, जो आपस में चमड़े की रस्सियों से कसकर बंधे हुए थे। उन छकड़ों ने बाबर की सेना को शत्रु के तीरों से सुरक्षित रखा। इन छकड़ों के बीच में कहीं कहीं स्थान छोड़ दिया गया और वहां कच्चे मोर्चे तैयार करके मुस्तफ़ा और उस्ताद अली जैसे प्रसिद्ध तोपचियों को तैनात कर दिया। सेना के दाएँ अंग को बचाने के उद्देश्य से उसे पानीपत के नगर के निकट खड़ा कर दिया गया और बाएँ अंग को बचाने के उद्देश्य से उसके आगे खाइयां खोदी गई और उन्हें ऊपर से पत्तों आदि से ढक दिया गया ताकि शत्रु उन्हें देख न सके। बिल्कुल दाएँ और बाएँ किनारों पर घुड़सवार सैनिक खड़े किए गए। मुख्य नेता के पीछे कुछ ऐसे ही मतलब फालतू सैनिक भी खड़े कर दिए गए। इस प्रकार बाबर की सेना थोड़ी सी थी, परंतु उसे रणभूमि में लड़ने का ढंग आता था। ठीक है, अब देखिएगा बाबर ने तो ऐसे इस हिसाब से इंतजाम कर रखा था अपनी सेना का। अब उधर इब्राहिम लोदी की सेना न, न तो इतनी सुशिक्षित थी और न ही वह वैज्ञानिक युद्ध प्रणाली से परिचित थी। वह एक भीड़ की भांति आगे बढ़ी और बाबर की सेना पर आक्रमण कर दिया। आगे से जब उसने तोपों के गोले पड़ते देखे तो वह वापस तेज रफ्तार से भागी, जिससे उसने बहुत से अपने ही सैनिक कुचल डाले। उधर दोनों किनारों पर खड़े हुए बाबर के घुड़सवारों ने उजबेगी चाल अर्थात तुलुगमा को प्रयोग में लाते हुए इब्राहिम लोदी की सेना को पीछे से घेर लिया। इससे इब्राहिम की सेना में भगदड़ मच गई और सैनिक अपनी जान बचाने के लिए अंधाधुंध इधर उधर भागने लगे थे। ठीक है, जिसके परिणाम स्वरूप क्या होता है कि आ, मतलब एक ही दिन में पंद्रह हजार सैनिक थे जो मतलब एक एक ही दिन में पंद्रह हजार से भी अधिक सैनिक हैं वो सैनिक हैं वो इब्राहिम लोदी के सैनिक हैं वो मारे गए थे। ठीक है, और बाबर भी स्वयं भी इस विजय से प्रसन्न हुआ और वो लिखता भी है कि सर्वशक्तिमान अल्लाह की कृपा और दया से यह मुश्किल काम मेरे लिए आसान बना दिया गया और आधे ही दिन में वह शक्तिशाली सेना नष्ट कर दी गई। इसके बाद शीघ्र ही बाबर ने आगे बढ़कर दिल्ली और आगरा पर अधिकार कर लिया और राज के कोष पर भी अपना अधिकार जमा लिया। इसी कोष में प्रसिद्ध कोहिनूर का हीरा भी सम्मिलित था, जिसके विषय में कहा जाता है कि उसका मूल्य संसार भर के आधे दिन के व्यय के बराबर है। इस विजय से प्रसन्न होकर बाबर ने अमीर वजीरों से लेकर जो गरीब से गरीब लोग थे उनको भी दिल खोल कर धन बांटा था। ठीक है, तो ये मतलब युद्ध की घटनाएँ थी। तो मोटा मोटी में सार यही है कि भाई जो इब्राहिम लोदी है इसके पास काफी बड़ी सेना थी, इसके बनिस्बत जो बाबर है उसके पास ज्यादा सेना नहीं थी, लेकिन उसने दिमाग से काम लिया, वैज्ञानिक पद्धतियां अपनाई, तोपखाने अपनाए, जिससे उसकी जीत हुई और इब्राहिम लोदी हारा और युद्ध क्षेत्र में मारा गया। ठीक है।
अब आता है आपका पानीपत के जो प्रथम युद्ध के परिणाम क्या क्या थे, कई बार एग्जाम पूछ लेते हैं। तो देखिएगा मोटा मोटी जो हमने पॉइंट बनाए वो है लोदी शासन का अंत और एक नए राजवंश की नींव पड़ती है, पठान शासन को विनाशकारी आघात पहुंचता है और भारतीय सभ्यता संस्कृति का विकास होता है, बाबर के प्रभुत्व और शक्ति में वृद्धि होती है, दिल्ली की सल्तनत पर इब्राहिम लोदी का सत्तर वर्ष चला साम्राज्य समाप्त हो गया, इब्राहिम लोदी युद्ध मैदान में ही मारा गया और ये प्रथम, ये भारत का प्रथम मुस्लिम शासक था जो युद्ध में मारा गया था। तो देखिएगा लोदी, पहला जो पॉइंट है परिणामों में वो है लोदी शासन का अंत। तो देखिएगा ये जो लड़ाई है ये बड़ी निर्णायक सिद्ध हुई और इस युद्ध में इब्राहिम लोदी की पराजय हुई और वह अपने पंद्रह हजार सैनिकों के साथ रणभूमि में मारा गया। उसकी मृत्यु के साथ ही भारत में लोदियों की जो सत्ता है उसका भी अंत हो गया, ठीक है, और एक नए राजवंश की नींव पड़ी, ठीक है। पानीपत की इस लड़ाई में बाबर को पूर्ण सफलता मिलती है, जिसके परिणामस्वरूप भारत में मुगल वंश साम्राज्य की स्थापना होती है और वह मतलब ज्यादा भी नहीं तो दो शताब्दियों से भी अधिक समय तक भारत में स्थिर रहा था। फिर आता आपका पठान शासन को विनाशकारी आघात। यदि लोदी मतलब जो स्वयं क्या थे पठान थे, खिलजी और अन्य कोई पठान जाति राज्य छीन लेती तो उनके अंत के साथ पठान शासन का अंत नहीं होता, परंतु जब ये राज्य उनसे विदेशी मुगलों ने छीन लिया तो लोदियों के अंत के साथ पठान शासन को भी मरना, मतलब वो पठान शासन शासक थे उनका उनका भी अंत हो जाता है। और लोदियों के अंत के साथ ही पठान शासन को भी मरणात्मक आघात पहुंचता है। और फिर आपका अगला पॉइंट आता है भारतीय सभ्यता और संस्कृति का विकास। मुगल वंश इसकी नींव भारत में इस लड़ाई के बाद पड़ती है और जो शासक पठानों की भांति जो धर्मांधता में विश्वास, ये मतलब जो मुगल शासक थे ना, ये पठानों की भांति धर्मांधता में विश्वास नहीं करते थे। मुगल है ये राज, राजनीति को धर्म से अलग रखते थे और इनकी धार्मिक उदारता, शांति और व्यवस्था, ठीक है, इन्होंने मतलब भारत को धार्मिक उदारता है, शांति, व्यवस्था आदि प्रदान किया। इसके परिणामस्वरूप क्या हुआ कि कला और साहित्य की उन्नति हुई। हिंदू तथा मुसलमानों का आपसी मेलजोल और भारतीय सभ्यता और संस्कृति का विकास हुआ था, ठीक है। और फिर अगला आता है कि भाई बाबर का जो प्रभुत्व है और उसकी शक्ति है उसमें वृद्धि हुई थी। तो पानीपत के युद्ध के परिणाम स्वरूप बाबर के प्रभुत्व और शक्ति में वृद्धि होती है। इब्राहिम लोदी को परास्त करने के बाद मतलब बाबर ने दिल्ली और आगरा पर अधिकार कर लिया और भारत में बाबर को अपार धनराशि प्राप्त हुई, जिससे उसका जो आर्थिक साधन है उनमें क्या हुआ, वृद्धि हुई थी, ठीक है। और फिर आता है कि दिल्ली की सल्तनत पर इब्राहिम लोदी का सत्तर वर्ष तक जो साम्राज्य चल रहा था वह समाप्त हो जाता है। इब्राहिम लोदी है वह युद्ध में ही मारा जाता है, ठीक है। अब देखिएगा जो बाबर की विजय, इसके क्या क्या कारण थे। तो पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर की विजय के कारण इब्राहिम लोदी का बदनाम होना, ठीक है, हमने आपको पहले ही बता दिया है, वह बहुत ही ज्यादा क्रूर था, इस वजह से वह बदनाम था। और भारत का राजनीतिक विघटन, ये भी हमने आपको बताया कि भारत की जो राजनीतिक एकता वह एकदम से विघटित हो चुकी थी। सारे राजा एक दूसरे को आपस में ही खा रहे थे, एक एक दूसरे के विरुद्ध जा रहे थे। और बाबर का व्यक्तित्व और सैन्य संचालन, बाबर है वह बहुत ही महत्वाकांक्षी व्यक्ति था और उसका सैन्य संचालन भी बहुत अच्छा था। बाबर द्वारा तोपखाने का प्रयोग किया गया। बाबर की जो वैज्ञानिक युद्ध पद्धति है और जो उसकी अनुशासित सेना है उसने बाबर को बहुत ज़्यादा सहयोग दिया। और बाबर के सैनिकों की जो निष्ठा थी वह भी बहुत ही मतलब उसके प्रति बहुत ही वीरता पूर्वक वो लोग लड़े थे। और फिर अनेक अफगानों का बाबर के साथ होना। तो देखिएगा जो इब्राहिम लोदी ने शासक बनने के बाद अनुशासन बनाए रखने के उद्देश्य से कठोर नीति का पालन किया और जिससे अनेक सरदार उससे नाराज हो गए थे और उसके विरुद्ध षड्यंत्र कर रहे थे। इन सरदारों में प्रमुख पंजाब का सूबेदार दौलत खान तथा इब्राहिम का चाचा आलम खां थे। उन्होंने ही इब्राहिम पर आक्रमण करने के लिए बाबर को आमंत्रित किया और इस प्रकार से बाबर को इनका समर्थन प्राप्त होने से नैतिक बल तो मिला ही, भारत पर आक्रमण करने के लिए भी वह प्रोत्साहित हुए थे। तो जो अफगानों में जो थे ये पंजाब का जो सूबेदार दौलत खां था और इब्राहिम का जो चाचा आलम खां था, इन्होंने भी मतलब बाबर का साथ दिया था, ठीक है। तो इस प्रकार से मतलब बाबर की विजय होती है, इब्राहिम लोदी की पराजय होती है। अब देखिएगा कई बार एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं इससे रिलेटेड, तो देखिएगा किस राजपूत राजा ने पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी का साथ दिया था तथा लोदी की हार के बाद उस राजपूत राजा का क्या हुआ? तो विक्रमजीत नाम का राजा था, उसने इब्राहिम लोदी का साथ दिया और वह युद्ध में मारा गया भी, मारा भी गया था। लोदी और बाबर के बीच युद्ध का कारण क्या था? लोदी के अधिकार वाले लाहौर को बाबर द्वारा हमला कर अपने अधिकार में ले लेना, जिससे क्या होता है, कि बाबर है वह लाहौर पर अधिकार कर लेता है तो फिर इब्राहिम लोदी भी मतलब युद्ध के लिए तैयार हो जाता है। बाबर ने किस युद्ध पद्धति का इस्तेमाल किया जिसे इस युद्ध में उसकी जीत का कारण माना जाता है? तुलुगमा युद्ध पद्धति। मुगल साम्राज्य की नींव पड़ने से पहले दिल्ली पर काबिज वंश किस नाम से जाना जाता था? तो मुगल साम्राज्य की नींव पड़ने से पहले दिल्ली पर जो काबिज वंश था यह है लोदी वंश नाम से जाना गया। लोदी वंश ने कब से कब तक दिल्ली पर राज किया? चौदह सौ इक्यावन से 1526, जब पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ उसमें हारने तक। ठीक है, तो यह चैप्टर था पानीपत का प्रथम युद्ध। अगले वीडियो में हम पानीपत के द्वितीय युद्ध के बारे में आपको पढ़ाएंगे। तब तक बने रहे हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे। धन्यवाद।